Friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बताने जा रहे हैं pension धारियों के लिए दो महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में जो लाभार्थियों के लिए आया हुआ है। जीवन प्रमाण पत्र last date कब तक है इसका सबमिट करने का। सबसे पहले मैं बता दूं, जीवन प्रमाण पत्र होता क्या है। जीवन प्रमाण पत्र वो होता है जो जीवित है, जीवित होने का जो है डाटा सरकार के पास देना है कि हम जीवित है, ये बायोमेट्रिक मशीन के द्वारा दिया जाता है। वैसे में पहले होता था क्या कि आदमी जीवित है या नहीं है, सरकार सभी के खाते में पैसे भेज दिया करता था, जिससे सरकार को लॉस होती थी। जो मर गया है उसको भी पैसा चला जाता था। तो मैं पहले अपडेट के बारे में बता दूं, इसका जो है डेट निकला था सबमिट कराने का 8/9/2021 से अभी जो है, अभी इसका last date जो है घोषित हुआ है। elabharthi e kyc last date 15/1/2022 तक जो है आप इसका e kyc जीवन प्रमाण पत्र e kyc करवा सकते हैं। अगर आप नहीं करवाते हैं तो आपका पेंशन रोक दिया जाएगा। तो आप जो है 15/1/2022 से पहले या 15 तारीख तक, 15 जनवरी तक आप e kyc करवा लीजिए, नहीं तो आपका पेंशन रुक जाएगा। ये था बिहार pension धारियों के लिए पहला अपडेट। और दूसरा अपडेट ये है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो पेंशन दिया जाता है उसका last date जो है 22 फरवरी 2022 तक रखा गया है। अगर आप 22 फरवरी 2022 तक अगर आप बायोमेट्रिक e kyc नहीं करवाते हैं तो आपका पेंशन जो है रोक दिया जाएगा। आप 22 फरवरी 2020 से पहले जो है अपना e kyc करवा ले, जिससे सरकार को आपका डाटा पहुंच जाएगा और आपका जीवन प्रमाण पत्र सरकार को मिल जाएगा, जिससे सरकार को पैसा आपके खाते में डालने में कोई दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो आपका पेंशन सरकार की तरफ से रोक दिया जाता है।
अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो please like, comment, share and subscribe ज़रूर करें। जय हिंद।